श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि 29 मार्च को चैत्र मास की चतुर्थी का बहुत ही प्यारा सा दिन है और ये वीडियो होगी हर एक माँ बाप की समस्याओं को दूर करने के लिए। जितने भी पेरेंट्स हैं ना, जितने भी माँ बाप हैं, उनकी एक ही समस्या है, भैया हमारा बच्चा दिन भर फ़ोन चलाता है, हमारी कोई बात नहीं मानता, हम लोग बहुत परेशान हैं। और जितनी महिलाएं हैं वो अपने पति से परेशान हैं, जितने पति हैं अपनी वाइफ से परेशान हैं और पति पत्नी दोनों अपने बच्चों से परेशान हैं ना। आज के टाइम पर ऐसा देखा गया है। तो ये वीडियो आप सभी के लिए है। बस आपको दो सुपारी लेनी है, छोटा सा उपाय करिएगा जो कि पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से आपको बताऊंगा, ठीक है, समझिएगा ज़रूर। स्क्रीन पे आपके सुपारी दिख रही होगी। देखो सुपारी दो तरीके की आती है, एक आती है खाने वाली, एक आती है पूजा पाठ में इस्तेमाल करने वाली। आपको दो सुपारी लेनी होगी जो पूजा पाठ में इस्तेमाल की जाती है, ठीक है। सिर्फ दो सुपारी लेंगे। उन दो सुपारी को लेकर के ऐसे भगवान के मंदिर में जाएंगे, ऐसे मंदिर में जाना है जहां पे भोले शंकर और माता सती, माँ पार्वती दोनों साथ में विराजमान हो। चाहे मंदिर में या फिर आपके घर पे ही दोनों की साथ में कोई भी फोटो हो, मूर्ति हो, प्रतिमा हो, साथ में हो भोले शंकर और माता सती की, उनके सामने लेके जाएंगे। और जो आपने सुपारी लिया है ना, एक एक सुपारी दोनों लोगों के चरणों में समर्पित करने के बाद में जो इंसान आपकी बात नहीं सुनता, चाहे आपकी वाइफ हो, आपके हस्बैंड हो, आपके बच्चे हो, गलत दिशा में जा रहे हैं, आपकी बात बिल्कुल नहीं सुनते, उनका नाम और गोत्र बोल करके दोनों सुपारियों को एक एक करके समर्पित कर देना और प्रार्थना करना, विनती करना कि हमारी ये समस्याएं हैं, हे महादेव, हे माँ सती, आप हमारे इस घर से इन समस्याओं को दूर करें। जो भी व्यक्ति चतुर्थी तिथि पे दो सुपारी का ये उपाय कर लेता है, उनके घर के जो सदस्य होते हैं, लोग होते हैं, वो सही दिशा में आना स्टार्ट होते हैं और एक दूसरे की इज्जत करते हैं, एक दूसरे की बातों को मानते भी हैं, ठीक है। तो आप सभी लोगों को उपाय ज़रूर करना चाहिए। यहाँ पे पहले उपाय की हमने बात कर ली है, आगे बढ़ते हैं अब इस वीडियो के हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ। और यह दूसरा उपाय भी होगा, आप किसी को अगर सुधारना चाहते हो और वो इंसान सुधरने का नाम ही नहीं ले रहा, जैसे आपकी पत्नी है, आप उससे कुछ कह रहे हो, आपको उल्टा जवाब देना, इधर उधर घूमना, मतलब अलग अलग हरकतें करना। आपके हस्बैंड हैं, ड्रिंक करना, दिन भर मारना पीटना, गाली देना। आपके बच्चे हैं, गलत दिशा में जा रहे हैं, आप इस उपाय को करिएगा, ठीक है। देखो यहाँ पे मैं पत्नी को इस टाइम पे भी बोल देता हूँ कभी-कभी, क्योंकि जितने पेरेंट्स हैं, जितने भी पुरुष हैं ना, वो मुझे कमेंट सेक्शन में बहुत उल्टा सीधा बोलते हैं कि सिर्फ भैया पति ही खराब नहीं होते, पत्नियां भी खराब होती हैं, लड़कियां भी खराब होती हैं, आप उनके लिए कुछ नहीं बोलते कि उन्हें सुधारना है तो क्या करें। तो इसीलिए मैं अब उनको भी मेंशन कर देता हूँ कि अगर वो भी बिगड़ी हुई हैं तो जितने पति हैं इस उपाय को करिएगा, ठीक है। लेकिन मुझे कुछ उल्टा सीधा मत बोला करो भाई, ठीक है ना। चलो, तो आपको लेना होगा इस तरीके से मक्खन। मक्खन मार्केट में इजीली मिल जाएगा, बहुत थोड़ा सा लेंगे और एक तांबे के लोटे में जल भर लेना, ठीक है। जल को भरने के बाद में पहुंच जाना महादेव की शिवलिंग के पास में। मन है घर पे करो, मन है मंदिर में करो, सुबह दोपहर शाम रात कभी भी कर सकते हैं। समझने की कोशिश करिएगा। एक जगह शिवलिंग पे होती है जिसे हम लोग बोलते हैं कटी भाग, जो भी इंसान को सुधारना रहा करे ना, तो आपको इस कटी भाग पे उपाय करना होता है। जो मैंने आपको मक्खन दिखाया ना, उसी मक्खन का लेपन इसी कटी भाग पे पूरा गोल गोल आपको करना है। और जब लेपन कर रहे हैं तो उस इंसान का नाम और गोत्र जरूर बोलेंगे जिस इंसान को सुधारना है। साथ ही साथ महादेव का एक बहुत स्पेशल नाम होता है जो किसी को सुधारने में काम आता है, और वो नाम है आशुतोष महादेव का नाम। कौन से महादेव? आशुतोष महादेव के नाम से उस मक्खन का लेपन करेंगे अच्छे तरीके से, उस इंसान का नाम और गोत्र बोलेंगे, महादेव से विनती करते हुए, प्रार्थना करते हुए कि हमारे घर का ये सदस्य है, हे महादेव आप इसे सुधार दें। और उसके बाद में एक तांबे के लोटे में जल श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोल करके समर्पित कर देना। यकीन मानिए जो भी व्यक्ति मक्खन का लेपन कर देता है कटी भाग पे, उनके घर के लोग सुधर जाते हैं और सही दिशा में चले आते हैं। अब वो चाहे पुरुष हो, चाहे स्त्री हो, चाहे बच्चे हों, बड़े हों, बूढ़े हों, कोई भी हो सकता है। समझ में ही बात। चलो यहाँ पे हम लोगों ने दो उपाय की बात की है। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो के हम लोग अपने तीसरे उपाय की तरफ, और ये तीसरा उपाय भी आपको मक्खन से ही करना है। लेकिन इस उपाय के फायदे होंगे कि अगर कोई भी इंसान आपके घर में बीमार पड़ा है और उसकी बीमारी ठीक नहीं हो पा रही है, अब उसकी बीमारी को ठीक करने के लिए क्या करना है, बहुत ध्यान से, बहुत छोटा सा उपाय है, करने की कोशिश करेंगे। लेकिन उससे पहले इस नए चैनल पर अगर आप मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं तो वीडियो को लाइक करिएगा। जितने भाई बहन पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे, ठीक है ना। चलो, और हाँ ये भी बताइएगा कि मेरी ये आवाज़ आपने कौन से चैनल पे पहले सुन रखी है, है ना। देखो मक्खन लेना, फिर से आपको थोड़ा सा ही मक्खन लेना है और एक आपको दूर्वा लेनी होगी, हरी वाली दूर्वा कोई से भी एक से दो ले लेना है ना। और एक तांबे के लोटे में जल भरेंगे। जल के अंदर जो दूर्वा मैंने आपको बताई है, एक दो तीन जितनी भी आपको लेनी हो, इसी जल के अंदर दूर्वा को डाल देंगे और पहुंच जाएंगे महादेव के शिवलिंग के पास में। तरीका समझिएगा, अब यहां पे महादेव का एक नाम बोलना है जो बहुत स्पेशल है बीमारी को खत्म करने का, ठीक है। और वो नाम होगा, यहां पे मैं लिख दे रहा हूं, बिजली महादेव। कौन से महादेव? बिजली महादेव के नाम से जो आपके पास में मक्खन है, उस मक्खन का लेपन महादेव के शिवलिंग के ऊपर जितना अच्छा आप कर सकते हैं उतने अच्छे तरीके से मक्खन का लेपन करेंगे, ठीक है। लेपन करने के बाद में जो इंसान बीमार है, जो इंसान परेशान है, उस इंसान का नाम और गोत्र बोलेंगे, महादेव से विनती करेंगे, प्रार्थना करेंगे और बिजली महादेव का नाम लेकर के जो एक लोटा जल जिसमें दूर्वा है वो पूरा का पूरा जल महादेव के शिवलिंग के ऊपर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोल करके समर्पित करेंगे। अब यही दूर्वा का जो जल होगा बहता हुआ जलाधारी से नीचे गिरेगा। इस जल को थोड़ा सा रोक लेंगे और इस रोके हुए जल को लेकर के आप अपने घर चले जाएंगे, ठीक है। और पूरे घर में, पूरे कमरे में आपको इस जल का छिड़काव कर देना है। यकीन मानिए जिस भी वजह से आपके घर में लोग बीमार पड़ते हैं वो बीमारियां आपके घर से दूर ज़रूर चली जाएंगी, ठीक है। करिएगा सभी लोग। तीन उपाय की हमने बात की है, बहुत ही छोटे छोटे थे। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो के हम लोग अपने सबसे छोटे और बहुत स्पेशल से उपाय की, जो कि चौथा उपाय है। और यह उपाय फोटो देख के ही आपको लग गया होगा, ये होगा धन संपदा के लिए। माँ लक्ष्मी की कमी आपके घर में बहुत ज़्यादा है, इस उपाय को करेंगे, जिसके लिए आपको मात्र एक कमल गट्टा लेना है। किसी भी पूजा पाठ के स्टोर पर कमल गट्टा आसानी से मिल जाएगा। साथ ही साथ महादेव की प्रिय चीज़ भी उन साथ ही साथ लेनी होगी और वो है एक बेलपत्र। बहुत ही प्यारी सी, बहुत ही सुंदर सी एक बेलपत्र लेंगे। साथ ही साथ एक तांबे का लोटा लेंगे और उस तांबे के लोटे में जल भरेंगे। जल आपका अपने घर का होना चाहिए और इसी जल के अंदर उस एक कमल गट्टे को डाल देना। डालने के बाद में पहुंच जाएंगे महादेव के शिवलिंग के पास में। जो बेलपत्र आपके पास में है उस बेलपत्र को तीन जगहों पे टच कराना है। सबसे पहले माता अशोक सुंदरी के स्थान पे, दूसरे नंबर पे कटी भाग पे समर्पित करोगे, तीसरी जगह पे पूरा का पूरा जो बेलपत्र होगा महादेव के शिवलिंग के ऊपर समर्पित करके, और जो कमल गट्टे वाला जल है वो इसी बेलपत्र के ऊपर बिल्कुल धीरे धीरे स्लो मोशन में आपको समर्पित कर देना है। साथ ही साथ यह विनती करनी है कि हमारे घर में धन संपदा को लेके बहुत प्रॉब्लम है, हे भोले शंकर, हे महादेव, आप हमारे घर से इन सभी समस्याओं को दूर करें। अपने अकॉर्डिंग प्रार्थना कर लेना और फिर आप अपने घर की तरफ जा सकते हो, ठीक है। करिएगा सभी लोग इस उपाय को। बहुत ही छोटे छोटे मैंने आप सभी को इस चतुर्थी तिथि के उपाय बताए हैं। एक तो चतुर्थी तिथि का दिन है, साथ ही साथ शुक्रवार है और साथ ही साथ चैत्र का महीना चल रहा है, तो आप सभी लोगों को अपनी फैमिली, अपने परिवार में खुशियों को लाने के लिए इस उपाय को ज़रूर करना चाहिए, ठीक है। तो कोशिश की अच्छा समझाने की। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा। अगर आप लोगों में से किसी को भी मुझसे फ़ोन पर बातें करनी हो, मैसेज बातें करनी हो, तो आप हमें इंस्टाग्राम या फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं, जिसके लिए आपको सर्च करना होगा the natural planet one zero eight. वहाँ पे हम लोग बहुत सारी बातें कर सकते हैं। और जितने भाई बहन मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। एक छोटी सी रिक्वेस्ट आप सभी से करनी है, आप लोगों को कुछ पूछना रहा करे या ना पूछना रहा करे, आप कोई ना कोई महादेव का नाम, कोई ना कोई देवी देवता का नाम नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखा करिए। इसी बहाने आप अपने हाथों से, अपने मुख से किसी भी देवी देवता का नाम बोल भी दोगे और लिख भी दोगे, ठीक है। तो करिएगा ज़रूर। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक सभी लोग कर देना। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।